Hi friends, I am Abusad and you are watching Abusad Classes. Today I am going to tell you about past perfect continuous tense. Friends, past perfect continuous tense के वाक्यों में काम का जारी रहना पास्ट टेंस में पाया जाता है और काम के शुरू होने का समय दिया होता है। ऐसे वाक्यों के अंत में रहा था, रही थी, रहे थे आते हैं। तो पढ़ते हैं सबसे पहले अफर्मेटिव Sentences. अफर्मेटिव Sentences क्या होता है? ऐसे सेंटेंस जिसमें ना तो किसी चीज़ का इनकार हो और ना ही किसी से कोई प्रश्न किया जाए। इसे पॉजिटिव सेंटेंस भी कहा जाता है और एसर्टिव सेंटेंस भी कहते हैं। तो देखते हैं रूल नंबर एक, प्रत्येक सब्जेक्ट के साथ हैड बीन लगाकर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के अंत में आईएनजी लगाते हैं, यानी वर्ब की फोर्थ फॉर्म लगाते हैं। जैसे हमने कहा सीमा सुबह से अपनी गुड़ियों से खेल रही थी। अब देखिए यहाँ पर आप देखेंगे तो ये सेंटेंस आपको दिखेगा पास्ट कंटिन्यूअस टेंस, लेकिन ये Past Perfect Continuous Tense क्यों बना? क्योंकि इसमें एक टाइम दिया गया है कि इस वक्त से ये काम चल रहा था और किसी समय तक चल रहा, चलता रहा। Seema had been playing with her dolls since morning. अब देखें, देखते हैं फ्रेंड्स रूल नंबर टू, समय दिखाने के लिए फॉर या सिंस लगाते हैं। अगर निश्चित समय है, पॉइंट ऑफ द टाइम है, तो उसको दिखाने के लिए सिंस का प्रयोग करेंगे। जैसे since Tuesday, since 1998, since morning, since four o'clock. Example है, वह सुबह से अपने दोस्त से झगड़ा कर रहा था। अब यहाँ पर सुबह एक कंफर्म टाइम है, तो यहाँ पर हम सिंस का प्रयोग करेंगे। He had been quarreling with his friend since morning. अब देखते हैं रूल नंबर थ्री, समय की अवधि यानी पीरियड ऑफ द टाइम के लिए फॉर लगाते हैं। जैसे for two days, for three months, for five hours. Example, वे औरतें तीन घंटे से कपड़े धो रही थीं। Those women had been washing their clothes for three hours. Friends, इसमें टाइम फिक्स नहीं, कंफर्म पता नहीं कि वो कौन सा दिन था या कितना बज रहा था, कौन सा साल था, बस हमें एक पीरियड ऑफ द टाइम बताया गया है, तो यहाँ पर हम फॉर का प्रयोग करेंगे। फ्रेंड्स, अब देखते हैं निगेटिव Sentences यानी नकारात्मक वाक्य।
नकारात्मक वाक्य यानी निगेटिव सेंटेंसेस में सिर्फ हैड के बाद नॉट लगाएंगे, बाकी सेंटेंस आपका सेम रहेगा। एग्जाम्पल है, वो दो दिन से पढ़ नहीं रही थी। She had not been reading for two days. अब फ्रेंड्स देखते हैं interrogative सेंटेंस। इसके कई काइंड्स होते हैं, इसलिए हम सबसे पहले आपको रूल नंबर वन के बारे में बताएंगे कि अगर वाक्य के आरंभ में क्या हो तो हैड कर्ता से पहले लगाते हैं। जैसे क्या वो तीन घंटे से अपना काम कर रहा था, तो यहाँ पर क्वेश्चन पेंडेड है, तो आप यहाँ पर सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद बीन, वर्ब की फोर्थ फॉर्म, ऑब्जेक्ट, उसके बाद सिंस फॉर जो भी स्विचेबल हो, उसके बाद टाइम। जैसे यहाँ पर है had he been doing his work for three hours. अब देखते हैं rule number two interrogative sentence का। अगर वाक्य के बीच में कोई क्वेश्चन वर्ड आ जाए, यानी किसी से हम कोई डिटेल पूछें, तो सबसे पहले हम क्वेश्चन वर्ड लेके आएंगे, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद सब्जेक्ट, फिर बीन, वर्ब की फोर्थ फॉर्म, उसके बाद ऑब्जेक्ट अगर होगा तो लाएंगे, नहीं तो छोड़ देंगे, उसके बाद सिंस फॉर जो भी स्विचेबल होगा, उसके बाद टाइम लगाएंगे। जैसे कुत्ते एक घंटे से क्यों दौड़ रहे थे, यहाँ पर हमने क्यों लगा के सवाल किया है कि मतलब कुत्ते एक घंटे से क्यों दौड़ दौड़ रहे थे। तो सबसे पहले इंग्लिश में हम क्यों की इंग्लिश लेके आएंगे, why helping verb had the dogs been running for an hours. अब हम देखते हैं rule number three. English sentence में कितना यानी हाउ मच, कितने, हाउ मेनी, कौन सा, विच, ये ऐसे वर्ड्स होते हैं जो इंसान की या तो एडजेक्टिव के बारे में पूछा जाता है, या तो क्वांटिटी के, या तो मेज़र के बारे में पूछा जाता है। तो जब ऐसे वर्ड्स आए तो इनके साथ हम नाउन को भी लेके आएंगे। इसके बीच में, इसके और नाउन के बीच में हम हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग नहीं करेंगे। एग्जाम्पल है, कितने खिलाड़ी सुबह से मैच खेल रहे थे, how many players had been playing the match since morning. Friends अब सीखते हैं rule number four, interrogative negative वाक्य यानी interrogative सेंटेंस अगर निगेटिव की निगेटिव में हो तो इसको बिल्कुल अफर्मेटिव सेंटेंस की तरह बनाते हैं, केवल कर्ता के बाद नॉट लगा देते हैं। जैसे एग्जाम्पल, क्या वे कई सालों से मेरी मदद नहीं कर रहे थे, had they not been helping me for many years. यहाँ पर केवल सब्जेक्ट के बाद नॉट लगाया गया है, बाकी सेंटेंस के सारे वर्ड्स उसी ऑर्डर पे हैं जो आप इंट्रोगेटिव अफर्मेटिव सेंटेंस में देख चुके हैं। फ्रेंड्स इंट्रोगेटिव का कोई भी सेंटेंस हो उसमें यानी प्रश्नवाचक चिन्ह ज़रूर लगाते हैं।
जैसे What had he been doing since morning. अब यहाँ पर ये प्रश्नवाचक वाक्य है, तो इसको और इम्प्रूव करने के लिए हम क्वेश्चन मार्क का प्रयोग करेंगे। तो फ्रेंड्स, I hope कि ये सेंटेंस आपको समझ में आया होगा। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में हमारा WhatsApp नंबर है, उस पर भी मैसेज करके आप पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।